नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको Ford EcoSport के कुछ ट्रॉबैक्स बताऊंगा, जो कि आपको खरीदने से पहले जरूर जानने चाहिए और अगर आपको Positive Points वाली वीडियो देखनी है, तो आप देख सकते हैं उपर एक लिंक फ्लैश हो रहा है और अगर पुरानी EcoSport और नई EcoSport के Instrument Console को Compare करें, तो पुरानी वाली का ज़ादा अच्छा तो दिखने में वैसे इस गाड़ी में Leg Room की कोई कम ही नहीं है, पर अगर Compare करा जाए Nexon and Brezza से, तो उनके मुकाबले इसका Leg Room कम है और अगर Width के मामले में Compare करें, तो EcoSport लास्ट आती है इन तीनों में गाड़ी के जो Pillars हैं, वो काफी ज़ादा Bold हैं, तो ये जीज visibility कम करती है, और Drive करने में थोड़ी सी Problem आ सकती है पर Overall अगर देखा जाए, तो जो सब मैंने आपको इसकी Positive Points वाली वीडियो में बताया था इसके Engine के बारे में, तो इसके Engine को देखते हैं, इन सब Drawbacks को पीछे छोड़ा जा सकता है क्योंकि इस बार Top Model में मिलने वाला 1.5 लीटर पेटरोल एंजन को ज़ादा ही High Tech बनाया तो अगर आप ये गाड़ी खरीदने का सोच रहे हैं, तो आपका decision बहुत अच्छा है और अगर आपको इस गाड़ी के बारे में और जानना है, तो नीचे description में मैंने एक वीडियो का link दे रखा है जो की EcoSport के Positive Points वाली वीडियो का link है और वीडियो अच्छी लगए तो प्लीज इसे like करें, जाद ही अच्छी लगए तो share और subscribe भी करें सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है तो दोबर सोचेगा मत वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, जाए राम जी की